बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asslam o Alaikum friends, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ चिकन पुलाव की डिलीशियस रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो बनाने में बहुत इजी होती है। वन के जी राइस, वन के जी चिकन है, तो उस हिसाब से डेढ़ कप इसमें ऑयल जाएगा। और एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने चॉप कर लिया था, ये इसमें ऐड कर देंगे। फ्लेम को आपने मीडियम रखना है। इसको हम तकरीबन एक से डेढ़ मिनट अच्छे से भून लेंगे। दो चम्मच इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। एक चम्मच अदरक का पेस्ट जाएगा। इन सब चीज़ों को हम दो से ढाई मिनट अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। हम वन के जी राइस बना रहे हैं, तो उस हिसाब से तीन चम्मच इसमें नमक जाएगा। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच इसमें ब्लैक पेपर जाएगी। इससे इसका कलर और टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। फुल साइज़ की एक टमाटर हम इसमें ऐड करेंगे, लंबाई में काट लेंगे इसको। वन के जी इसमें चिकन जाएगा। चिकन को मैंने बीस मिनट नमक लगाकर रख दिया था, फिर इसको सादा पानी से वॉश कर लिया है। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही अच्छे से साफ़ सुथरा हो गया है। चिकन को छः से सात मिनट हम अच्छे से फ्राई करेंगे और इस दौरान जितने भी मसाले हैं साथ साथ हम वो भी ऐड कर, ऐड करते जाएंगे। अब हम इसमें कुछ गरम मसाले ऐड करेंगे। दो बादियान के फूल, डेढ़ चम्मच ज़ीरा और सात से आठ अदद लौंग, इन सब का मैंने पाउडर बना लिया था, ये इसमें ऐड कर देंगे। जब भी आप खाना बनाते हैं, सालन बनाते हैं या राइस, आप फ्रेश पे इसमें ना पाउडर यूज़ किया करें, इससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट बहुत ही प्यारा बनता है। चिकन को दो से ढाई मिनट के लिए स्टीम पर रख देंगे, इससे इसका पानी बाहर आ जाएगा और बहुत ही प्यारा चिकन तैयार होगा हमारा। ये देखें अब हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
एक चम्मच हम लाल लाल मिर्च का पाउडर यूज़ करेंगे। जितनी अच्छी चिकन की बुनाई होगी उतना ही टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा राइस का। आप अच्छे से बुनाई किया करें चिकन की, फिर चिकन कच्चा भी नहीं रहता और बहुत ही नरम बोटी तैयार होती है। ये अदरक और लहसुन का जो मैंने पेस्ट बनाया था उसका जो पानी है वो मैंने निकाल लिया था, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। सर्दियों में खाना बनाने का बहुत दिल करता होता है सबका और खाने का भी। आप भी ज़रूर इंजॉय कीजिए मेरे चिकन पुलाव को। चार कप मैंने राइस लिए थे तो उस हिसाब से आठ कप मैंने पानी लिया है। फ्लेम हम हाई कर देंगे इस इस स्टेज पर। ये देखिए माशाल्लाह बहुत ही अच्छी बुनाई हुई है मसाले की। माशाल्लाह एक बॉयल आ गया है। अब हम इसमें राइस ऐड कर देंगे। ये आधा घंटा पहले मैंने भिगो कर रखे थे। अब फ्लेम आप मीडियम कर लीजिएगा, हाई नहीं रखना। राइस को आपने बहुत कम हिलाना है हल्के हाथों से, इससे हमारे राइस खिले खिले बनते हैं। इस स्टेज पर आकर हम इसको दम पे रख देंगे।
कढ़ाई के नीचे आप तवा रख लीजिएगा, इससे बहुत ही अच्छी स्टीम आती है। और वेरी स्लो कर देनी है आपने स्टीम। इसको हम पंद्रह से सोलह मिनट के लिए स्टीम पर रख देंगे। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही लजीज हमारा पुलाव तैयार है। माशाल्लाह देखें बिल्कुल अलग अलग राइस पड़े हैं और बोटी भी बहुत प्यारी बनी है। सही वाला degi pulao लग रहा है। ये देखो माशाल्लाह खुशबू बहुत प्यारी आ रही है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा आपको मेरा राइस बनाने का तरीका कैसा लगा। इसको आपने हल्के हाथों से हिलाना है, फिर जो चावल चिपक जाते हैं ना, वो जब हम इसको ज़ोर से हिलाते हैं ना चिपक जाते हैं। हल्के हाथों से हमने इसको हिलाना है। आपको सर्विंग प्लेट में मैं डाल के दिखाती हूँ। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही प्यारे राइस तैयार हैं। हर चावल अलग अलग पड़ा है और अच्छे से कुक भी हुआ है। ये देखें माशाल्लाह। मेरी रेसिपी को एंजॉय कीजिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।